नमस्कार, मैं हूँ आंचल मित्तल और आप देख रहे हैं तेज तर्रार। मध्य प्रदेश चुनाव के लिए मतदान 17 नवंबर को किए जा चुके हैं और इसके रिजल्ट भी 3 दिसंबर को आ जाएँगे। चुनाव का परिणाम क्या होगा ये तो मतगणना के बाद ही पता चलेगा, लेकिन इस बीच एक स्कीम की बहुत ही ज्यादा चर्चा हो रही है। वो स्कीम है ladli behna yojana. इस स्कीम के बारे में पहले भी शॉर्ट वीडियो के जरिए हमने जानकारी साझा की है। बता दें कि ये स्कीम भारतीय जनता पार्टी के लिए गेम चेंजर साबित हो सकती है। दरअसल ये स्कीम महिलाओं को फायदा देने के लिए है ताकि उन्हें वित्तीय मदद देकर मुख्य धारा से जोड़ा जा सके। आइए आपको बताते हैं कि आखिर इस स्कीम में ऐसा क्या है। ladli behna yojana 5 मार्च 2023 को शुरू की गई थी। इस योजना के तहत सरकार प्रदेश में हर महिला के खाते में एक हजार रुपए ट्रांसफर करती है ताकि योजना के जरिए मिलने वाली रकम से महिलाएँ खुद के और अपने बच्चों के स्वास्थ्य पर बेहतर तरीके से ध्यान दे सके और इन पैसों से अपने और अपने बच्चों के लिए दूध, फल और सब्जी की व्यवस्था कर सके या किसी अन्य काम में इसका इस्तेमाल भी कर पाए। कुछ समय से इस योजना ने लोगों का बहुत ध्यान आकर्षित भी किया है, क्योंकि मध्य प्रदेश सरकार ने लाभार्थियों को दिए जाने वाले भत्तों में बढ़ोतरी की घोषणा की है। सरकार ने आने वाले पांच सालों में इस योजना के लिए साठ हजार करोड़ रुपए तक खर्च करने का ऐलान भी किया है। इस योजना के लिए सिर्फ मध्य प्रदेश राज्य की स्थायी निवासी महिलाएँ ही आवेदन कर सकती है। महिला की आयु आवेदन के समय 21 वर्ष से कम और 60 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। किसी भी स्कूल या कॉलेज में पढ़ाई कर रही महिला का इस योजना को कोई भी लाभ नहीं दिया जाएगा। लाभार्थी आयकर दाता नहीं होने चाहिए और परिवार की आय ढाई लाख रुपए प्रति वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। योजना का लाभ पाने के लिए सामान्य, पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, जनजाति सभी वर्गों की महिला आवेदन कर सकती है। अब कौन सी पाँच जगहों पर आवेदन किया जा सकता है वो आपको बताते हैं। पंचायत केंद्र से, लेखपाल के जरिए, पंचायत सचिव के जरिए, प्रधान के जरिए और विशेष कैंप कार्यालय से इस योजना में Apply किया जा सकता है। लेकिन अगर आप इस योजना के लिए Apply करना चाहते हैं तो याद रहे कि इन दस्तावेजों के साथ जरूर जाएँ, जैसे कि आवेदक का आधार कार्ड, आवेदक की फोटो, बैंक खाते की डिटेल्स, मोबाइल नंबर, मूल निवास प्रमाण पत्र और जन्म प्रमाण पत्र। अगर आपके पास ये सभी चीजें हैं और जो भी डिमांड्स इस योजना के तहत दी गई और आप मध्य प्रदेश में रहते हैं तो आप आसानी से इस योजना में Apply कर सकते हैं और आप सरकार की इस स्कीम का भरपूर फायदा उठा सकते हैं। हम आशा करते हैं कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसको लेकर जो भी आपकी राय है हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। इसी के साथ तेज तर्रार के साथ बने रहें।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके साथ ही हमारे चैनल तेज़ तर्रार को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे दिल्ली से जुड़ी तमाम खबरों की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।